कहानी की शुरुआत में हमें बताया जाता है कि आज से लगभग हजारों साल पहले किस तरह यूनिवर्स के कुछ शक्तिशाली देवता हेवन को डीमन से बचाकर रखते थे और कोई भी डीमन उनके सामने आने की कोशिश नहीं करता था। लेकिन एक दिन डीमन के किंग वुकोंग ने उनसे फाइट करके उन चारों देवताओं को हरा दिया था और वह चारों वुकोंग का सामना नहीं कर पा रहे थे। तब भगवान बुद्ध स्वयं वहाँ पर प्रकट हुए थे, जिन्होंने उस डीमन को हराकर उसे एक जगह पर कैद कर दिया था। खैर, इसके बाद हमें प्रेजेंट में एक बच्चे को दिखाया जाता है जिसका नाम टियान है और वह बीच पहाड़ों में उसी जगह को ढूंढ रहा है जहां हजारों साल पहले भगवान बुद्ध ने वुकोंग को यानी कि मंकी किंग को कैद किया था। इसके बाद एक व्यक्ति उसे उस जगह का रास्ता बताता है और टियान अकेले ही उस जगह पर जाने लगता है। इसी दौरान वह एक गुफा में पहुंच जाता है जहां चारों तरफ अंधेरा ही अंधेरा था। तभी टियान एक हॉल में गिर जाता है और आगे चलने पर उसे बुद्ध की एक बड़ी सी मूर्ति दिखाई देती है। हालांकि पहले तो टियान को कुछ भी समझ नहीं आता, लेकिन तभी उसके सामने वुकोंग यानी कि मंकी किंग आता है, जिसे देख टियान एक जगह पर छुप जाता है। फिर हमें पता चलता है कि देवताओं ने वुकोंग को लगभग 500 सालों से इन पहाड़ों में कैद करके रखा है, जिसकी वजह से वह बहुत ज्यादा गुस्से में रहता है। हालांकि वुकोंग यहाँ से भागने की कोशिश भी करता है, लेकिन वहाँ मौजूद ट्रैप उसे बाहर जाने नहीं देता, जो कि देवताओं द्वारा ही बनाया गया था। अब टियान वुकोंग के सामने आ जाता है और वो उसे बताता है कि वीनस नाम के देवता ने उसे यहाँ भेजा है और वो मैजिकल स्टिक की हेल्प से वुकोंग को ट्रैप से आजाद कर सकता है। इसी दौरान वो मैजिकल स्टिक भी एक इंसान में बदल जाती है, जिसके बाद वो वुकोंग को एक मैजिकल बॉक्स देता है और उस बॉक्स को माउंटेन के हट तक पहुंचाने के लिए कहता है, जिसके बाद वुकोंग को उसकी पावर दोबारा से मिल जाएंगी और वह फिर से डीमंस पर राज कर सकता है। अब ये सुनकर वुकोंग बहुत ज्यादा खुश होता है और ट्रैप को तोड़कर उससे भी आजाद हो जाता है। अब वहाँ सब कुछ डिस्ट्रॉय होने लगता है और किसी तरह टियान भी बाहर आ जाता है। इसके बाद टियान वुकोंग को बताता है कि वीनस नाम का एक देवता डीमन सिटी में फंसा हुआ है और उसे छुड़ाने के लिए टियान को वुकोंग की हेल्प की जरूरत है, लेकिन वुकोंग देवताओं से बहुत ज्यादा नफरत करता है, इसीलिए वह उसे मना कर देता है और टियान के हाथ से उस मैजिकल स्टिक को भी दूर फेंक देता है। फिर टियान उसे उठाने के लिए जाता है। तभी हम भागते हुए यैन नाम की एक लड़की को देखते हैं, जिसे मारने के लिए एक डीमन उसका पीछा कर रहा था, क्योंकि वह यैन से शादी करना चाहता था, लेकिन यैन ने उससे शादी करने से साफ इनकार कर दिया था। अब यैन एक जगह पर आकर गिर जाती है और मॉन्स्टर डीमन उसे मारने के लिए आता है। तभी वहाँ पर टियान आ जाता है और उस डीमन से उस लड़की को छोड़ देने के लिए कहता है, लेकिन डीमन उसकी कोई भी बात नहीं सुनता और यैन को मारने के लिए अटैक करता है, लेकिन तभी वुकोंग भी वहाँ पर आ जाता है और उसके अटैक को रोक देता है। इसके बाद वुकोंग अपनी पूरी पावर से उस डीमन पर अटैक करने लगता है, लेकिन डीमन बहुत ज्यादा पावरफुल था, जिसकी वजह से मंकी किंग उसका सामना नहीं कर पाता और नीचे गिर जाता है। अब मॉन्स्टर डीमन वुकोंग को मारने ही वाला होता है, तभी यैन फ्लूट बजाकर उसके अटैक को रोक देती है, क्योंकि उस फ्लूट के द्वारा मॉन्स्टर डीमन को कंट्रोल किया जा सकता था। अब इसी बात का फायदा उठाकर मंकी किंग अपनी पूरी पावर से उस मॉन्स्टर डीमन पर अटैक करके उसे दूर गिरा देता है और उसी के वेपन से उसकी गर्दन को काट देता है, जिससे मॉन्स्टर डीमन वहीं पर मारा जाता है। इसके बाद यैन वुकोंग को उसकी जान बचाने के लिए thank you कहती है और वुकोंग से अपनी फ्रेंड को भी बचाने के लिए उससे हेल्प मांगती है, जिसे डीमन सिटी में कैद करके रखा गया है। लेकिन वुकोंग उसकी हेल्प करने से मना कर देता है क्योंकि उसे लोगों की जान बचाने में जरा भी इंटरेस्ट नहीं है। लेकिन तभी उसे एक गाइड द्वारा पता चलता है कि माउंटेन के हट तक पहुंचने का रास्ता सिर्फ वीनस को ही पता है, लेकिन उसे पहले ही डीमन सिटी में कैद करके रखा हुआ है, इसीलिए अब वुकोंग के पास डीमन सिटी जाने के अलावा कोई दूसरा रास्ता नहीं था। खैर इसके बाद वुकोंग इन दोनों को लेकर डीमन सिटी पहुंच जाता है, जहां बहुत सारे डीमन पार्टी कर रहे होते हैं। तभी मंकी किंग वहां के म्यूजिक को रोक देता है, जिसे देख बाकी डीमन उस पर गुस्सा होने लगते हैं। तभी एक डीमन उस पर अटैक करने आता है, लेकिन मंकी किंग एक ही झटके में उसे मार देता है। इसके बाद मंकी किंग और वहाँ के डीमंस में एक जोरदार फाइट होने लगती है और वुकोंग सभी डीमंस को बुरी तरह हरा देता है। दूसरी तरफ टियान और यैन डीमन सिटी की एक गुफा में पहुंच जाते हैं और वीनस को ढूंढने लगते हैं। तभी वीनस उन्हें एक स्टोन पर बैठा हुआ दिखाई देता है। तभी ये दोनों उसके पास जाते हैं और उसे जल्दी से अपने साथ चलने के लिए कहते हैं। तभी वीनस यैन की फ्रेंड को भी आजाद कर देता है, जो कि एक गोल्डन बटरफ्लाई थी और वह हेवन से आई हुई थी। दूसरी तरफ वुकोंग वहाँ अपने लेजेंडरी वेपन को भी देखता है, जिसे डीमंस एक बिल्डिंग को रोकने के लिए पिलर की तरह यूज कर रहे थे। तब वुकोंग अपने वेपन को बिल्डिंग से आजाद करने के लिए सबसे ऊपर टॉप पर पहुंच जाता है, लेकिन तभी उस पर एक खतरनाक मॉन्स्टर डीमन अटैक कर देता है। हालांकि पहले तो वुकोंग को कुछ भी समझ नहीं आता, लेकिन तभी उसे पता चलता है कि यैन को बचाने के लिए वुकोंग ने जिस मॉन्स्टर को मारा था, यह डीमन वुकोंग से उसी की मौत का बदला लेना चाहता है। यह सुनकर वुकोंग को बहुत ज्यादा गुस्सा आता है और वो अपनी पूरी पावर से उस डीमन पर अटैक करने लगता है, लेकिन वह डीमन बहुत ज्यादा पावरफुल था और वुकोंग उसकी पावर का मुकाबला नहीं कर पाता और पूरी तरह से कमजोर पड़ जाता है। उधर टियान और यैन के पास कुछ डीमंस आ जाते हैं। तभी ये तीनों टेलीपोर्ट होकर मंकी किंग के पास आ जाते हैं, जहां मंकी किंग उस डीमन से लड़ रहा होता है। तभी वह मॉन्स्टर इन तीनों पर भी अटैक करता है, लेकिन वीनस उसके अटैक को रोकने लगता है और ये सभी लोग टेलीपोर्ट होकर एक दूसरी जगह पर आ जाते हैं और डीमन से अपनी जान बचाते हैं। इसके बाद वुकोंग वीनस से माउंटेन के हट तक पहुंचने का रास्ता पूछता है, लेकिन उसे इसके बारे में कुछ नहीं पता था और वह कहता है कि माउंटेन के हट तक पहुंचने की लोकेशन सिर्फ वुकोंग के मास्टर को ही पता थी, जिसने कई साल पहले वुकोंग को बचाने के लिए खुद को सेक्रीफाइस कर दिया था ताकि देवता वुकोंग को ना मार सकें। अब ये सुनकर वुकोंग बहुत ज्यादा उदास हो जाता है और अपने मास्टर को याद करने लगता है। इसके बाद वह टियान और यैन के साथ मिलकर माउंटेन के हट तक पहुंचने का डिसाइड करता है और जल्द ही एक ऊंची चोटी पर पहुंच जाता है, जहां से वो माउंटेन के हट तक पहुंचने का रास्ता आसानी से ढूंढ सकता है। तभी वहां पर कुछ डीमन से उसका सामना होता है, लेकिन टियान और यैन एक जादुई मैट से उड़ाकर उसे एक दूसरी जगह ले जाने लगते हैं। तभी यैन की मैजिकल फ्लूट उसके हाथों से छूट जाती है और एक झील में जाकर गिरती है, जिसमें एक बड़ा सा मॉन्स्टर डीमन रहता है और वह झील के पास आने वाले सभी लोगों को मारकर खा जाता है। उससे छुटकारा पाने के लिए वहाँ के लोगों ने एक मॉन्स्टर डीमन हंटर जूलियन को भी बुलाया है, लेकिन वो सिर्फ वहाँ के लोगों से पैसा ऐंठना चाहता है। अब वह तीनों आसमान से नीचे आते हैं, तभी वहाँ के लोग इन्हें भगवान समझने लगते हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि वो इन्हें बचाने के लिए हेवन से आए हैं। लेकिन जूलियन वुकोंग को पहचान जाता है क्योंकि वो भी एक पिग डीमन है।
और उसने पहले भी मंकी किंग को देखा है। इसके बाद जूलियन सभी गांव वालों को बता देता है कि बुकोंग ही मंकी किंग है। तब सभी गांव वाले बुकोंग से वाटर मॉन्स्टर को मारने के लिए रिक्वेस्ट करने लगते हैं, क्योंकि वाटर मॉन्स्टर ने पहले भी गांव के बहुत लोगों को मार दिया है। हालांकि पहले तो बुकोंग उनकी हेल्प करने से मना करता है, लेकिन गांव वालों की बहुत ज्यादा रिक्वेस्ट करने पर वो उनकी बात मान लेता है और अकेले ही उस डीमन को मारने का डिसाइड करता है। इसके बाद वह एक झील के पास जाकर खड़ा हो जाता है और मॉन्स्टर डीमन के आने तक का वेट करने लगता है, जबकि गाँव वाले एक जगह छुपकर उस पर नजर रख रहे थे। तभी वाटर डीमन तेजी से बुकोंग की तरफ बढ़ने लगता है और पानी से निकलकर उस पर अटैक करने के लिए आता है, लेकिन बुकोंग उल्टा उस पर ही अटैक कर देता है और उसे दूर फेंक देता है, जिसके बाद वह डीमन एक इंसानी रूप में बदल जाता है और दोबारा से बुकोंग से फाइट करने लगता है, लेकिन बुकोंग अपनी पूरी पावर से उस पर अटैक करता है और उसे घायल करके नदी में फेंक देता है। अब गांव के सभी लोगों को लगता है कि वाटर डीमन मारा जा चुका है, इसीलिए वह सभी लोग बहुत ज्यादा खुश होने लगते हैं। लेकिन तभी मॉन्स्टर डीमन दोबारा से पानी से बाहर आता है और उन पर अटैक करने की कोशिश करता है, लेकिन जूलियन उसे रोक देता है और उससे फाइट करके उसे एक जाल में कैद कर देता है। और अब गांव वाले उस वाटर मॉन्स्टर से पूरी तरह आजाद हो चुके थे। फिर रात को गांव के सभी लोग जूलियन और बुकोंग को इसके लिए thank you भी कहते हैं। इसके बाद बुकोंग यैन को उसकी फ्लूट देता है, जो कि यैन के हाथों से पानी में गिर गई थी। ये देख यैन बहुत ज्यादा खुश होती है और उसे thank you कहती है। तभी बुकोंग उसे बताता है कि उसका हार्ट कहीं खो चुका है, जिसकी वजह से वह दोबारा से पावरफुल नहीं बन सकता। तब यहाँ यैन उससे ये वादा करती है कि वो उसका हार्ट ढूंढने में उसकी हेल्प करेगी, जिससे वो दोबारा से पावरफुल हो सकता है। उधर टियान उस मॉन्स्टर डीमन के पास बैठा हुआ होता है। उधर टियान उस मॉन्स्टर के पास बैठा होता है जिन्हें इन लोगों ने कैद करके रखा हुआ है। और यहाँ टियान और उस मॉन्स्टर के बीच बहुत अच्छी दोस्ती हो जाती है। तभी कोई टियान को किडनैप कर लेता है। फिर जब बुकोंग और यैन बाकी लोगों के पास आते हैं तब उन्हें पता चलता है कि किसी ने वहाँ मौजूद सभी लोगों को बुरी तरह से मार दिया है, जिसमें जूलियन की गर्लफ्रेंड भी शामिल थी। ये देख जूलियन भी बहुत ज्यादा दुखी हो जाता है और रोने लगता है। अब वहाँ के लोगों को मरा हुआ देख बुकोंग बाहर आकर चेक करने लगता है, क्योंकि वो जानना चाहता था कि उन्हें किसने मारा है। तभी हमें पता चलता है कि इसके पीछे ड्रैगन किंग और उसके लोगों का हाथ है, जो कि बुकोंग को मारने के लिए ही यहाँ आए थे। अब बुकोंग और ड्रैगन किंग के बीच बहुत खतरनाक फाइट होने लगती है, जिसमें बुकोंग डीमन का बहुत अच्छे से सामना करता है, लेकिन वह बहुत ज्यादा वीक हो चुका था, इसलिए वह ड्रैगन डीमन के सामने ज्यादा देर तक नहीं टिक पाता। हालांकि यैन फ्लूट बजाकर डीमन को कंट्रोल करने की कोशिश करती है, लेकिन ड्रैगन डीमन बुकोंग के साथ साथ उसे भी बुरी तरह घायल कर देता है। फिर डीमन मंकी किंग को मारने के लिए फाइनल अटैक करता है, लेकिन तभी टियान उसके अटैक को रोक देता है, जिससे हमें पता चलता है कि टियान के अंदर भी कुछ पावर्स हैं, लेकिन वह ज्यादा देर तक उसके अटैक को नहीं रोक पाता और वहीं पर बेहोश हो जाता है। अब जैसे ही डीमन को पता चलता है कि टियान के अंदर कुछ पावर्स हैं, तब वो उसकी पावर को एब्जॉर्ब करने लगता है। इसी दौरान वाटर डीमन भी टियान को बचाने के लिए डीमन पर अटैक करने आता है, लेकिन मॉन्स्टर डीमन उसे भी घायल कर देता है और टियान को लेकर वहां से जाने लगता है। लेकिन मंकी किंग दोबारा से उठकर खड़ा हो जाता है और डीमन पर अटैक करने लगता है, लेकिन इस बार डीमन मंकी किंग पर अपनी पूरी पावर से अटैक करता है और एक ही अटैक में मंकी किंग को मार देता है और टियान को लेकर वहां से चला जाता है। अब मंकी किंग को मरा हुआ देख यैन बहुत ज्यादा दुखी हो जाती है और रोने लगती है क्योंकि वो उसे पसंद करने लगी थी। अभी वहाँ वीनस आता है और यान से कहता है कि अगर वह चाहे तो मंकी किंग को जिंदा कर सकती है, लेकिन इसके लिए उसे गोल्डन बटरफ्लाई और खुद को सेक्रीफाइस करना होगा, जिसके बाद वो बटरफ्लाई मंकी किंग के हार्ट में बदल जाएगी और वुकोंग को उसकी पावर भी वापस मिल जाएगी। अब ये सुनकर यान खुद को सेक्रीफाइस करने का डिसाइड करती है और अपनी फ्रेंड गोल्डन बटरफ्लाई को बुलाती है, जिसके बाद गोल्डन बटरफ्लाई मंकी किंग के ऊपर बैठ जाती है। तभी मंकी किंग को एक सपना आता है जिसमें वो अपने मास्टर को देखता है और उनसे कहता है कि वो माउंटेन के हर्ट को ढूंढने में असफल हो गया है और इसीलिए वह अपने मास्टर से माफी मांगने लगता है। तभी उसका मास्टर उससे कहता है कि तुमने अनजाने में भी उस जगह को ढूंढ लिया है, लेकिन तुम उसके बारे में कुछ नहीं जानते। खैर इसके बाद उसके मास्टर मंकी किंग को उसकी सारी पावर लौटा देते हैं और डीमन का खात्मा करने के लिए कहते हैं। तभी मंकी किंग को होश आ जाता है और वह अपने पास यान को देखता है जो कि मरने ही वाली होती है। हालांकि मंकी किंग उसे बचाना चाहता है, लेकिन यान को बचाने के लिए उसके पास कोई दूसरा रास्ता नहीं था, क्योंकि यान ने मंकी किंग को बचाने के लिए खुद को सेक्रीफाइस कर दिया है और यहाँ यान मंकी किंग की बाहों में ही अपना दम तोड़ देती है। अब ये देख मंकी किंग को बहुत ज्यादा दुख होता है। इसके बाद वह ड्रैगन डीमन को मारने के लिए डीमन सिटी जाने लगता है। उधर ड्रैगन किंग टियान से उसकी सारी पावर एब्जॉर्ब कर लेता है, जिससे टियान की वहीं पर मौत हो जाती है। अब वुकोंग भी डीमन सिटी पहुंच जाता है और अपने वेपन को जंजीरों से आजाद करने का डिसाइड करता है। इसके बाद वुकोंग अपनी पूरी पावर का यूज करके उस वेपन को जंजीरों से आजाद करने लगता है, जिसके ऊपर ड्रैगन अपना रिचुअल कर रहा होता है। तभी वहाँ की पूरी बिल्डिंग डिस्ट्रॉय होने लगती है और डीमन किंग भी नीचे आकर गिरता है, जबकि वुकोंग अपने वेपन के ऊपर खड़ा होता है। लेकिन तभी हम देखते हैं कि ड्रैगन किंग भी एक खतरनाक मॉन्स्टर में बदल चुका है और अब वह मंकी किंग को मारना चाहता है, लेकिन मंकी किंग भी उससे फाइट करने के लिए बिल्कुल तैयार था और यहाँ इन दोनों के बीच एक खतरनाक फाइट होने लगती है और डीमन भी अपनी पूरी पावर का यूज करता है। तभी मंकी किंग उस पर अपने वेपन से अटैक करता है, लेकिन डीमन उसके पहले अटैक को रोक देता है। तभी मंकी किंग डीमन को मारने के लिए अपने वेपन को चारों ओर घुमाता है और डीमन पर फाइनल अटैक करता है और इस बार वह डीमन मारा जाता है। तभी सीन कट होता है और हम वुकोंग को बादलों में देखते हैं, जहां उसे उसके मास्टर की आवाज सुनाई देती है। तभी उसके मास्टर उसे बताते हैं कि वो इस समय उसी जगह पर है जिसे वो ढूंढ रहा था, यानी कि माउंटेन ऑफ हार्ट। अब ये सुनकर मंकी किंग बहुत ज्यादा खुश हो जाता है, अनजाने में भी उस जगह को ढूंढ ही लिया है। तभी वुकोंग को वहाँ अपने फ्रेंड टियान और यान भी दिखाई देते हैं, जो उससे कहते हैं कि वो दोनों हेवन में बहुत ज्यादा खुश हैं। और अब ये सुनकर वुकोंग भी बहुत ज्यादा खुश हो जाता है क्योंकि उसके फ्रेंड में ही उसकी खुशी है। इसके बाद वुकोंग यान से ये वादा करता है कि वह आगे से हमेशा लोगों की रक्षा करेगा और इसी के साथ ये मूवी यहीं पर एंड हो जाती है। So thanks for watching guys.